Hello student, S N professional classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आया बेटा, जो कि हमने सीरीज शुरू की है monetary theory and banking in India का नेक्स्ट पार्ट। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज के सेशन में हम कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन है, which is not credit control instrument, कौन सा ऋण नियंत्रण साधन नहीं है। नंबर वन, बैंक दर में परिवर्तन, दूसरा खुले बाजार संचालन, तीसरा सीआरआर में परिवर्तन और चौथा कर दर संशोधन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है टैक्स रेट मॉडिफिकेशन, कर दर संशोधन। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अभी इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डेवलपमेंट बैंक प्रोवाइड्स, विकास बैंक प्रदान करते हैं। विकास बैंक किस प्रकार का फाइनेंस प्रदान करते हैं? दीर्घकालीन, मध्यकालीन, अल्पकालीन या उपरोक्त सभी। तो ध्यान रखेंगे बेटा, डेवलपमेंट बैंक्स जो हैं आपको लॉन्ग टर्म फाइनेंस की सुविधा प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, main difference between overdraft or cash and cash credit is, overdraft के बीच मुख्य अंतर क्या होगा? क्या कह रहा है, the main difference between overdraft and cash credit, overdraft और कैश क्रेडिट के बीच क्या अंतर होगा? थोड़ा सा टाइपिंग एरर है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन दिए गए हैं वो क्या कह रहा है, overdraft is temporary arrangement and cash credit is permanent. Next है overdraft and cash credit is the same things. Next है overdraft is a permanent arrangement and cash credit is temporary. और फोर्थ है नन ऑफ दीज। तो इस क्वेश्चन का ध्यान रखेंगे बेटा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, ऑप्शन नंबर ए, ओवरड्राफ्ट अस्थायी व्यवस्था है जबकि कैश क्रेडिट स्थायी व्यवस्था है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। प्रश्न दोबारा सुन लेंगे। प्रश्न था ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट में मुख्यतः क्या अंतर है? तो क्या है, ओवरड्राफ्ट जो है अस्थायी सुविधा है जबकि कैश क्रेडिट स्थायी सुविधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, credit creation power of bank depends upon on. क्या कह रहे हैं, बैंक की साख सर्जन शक्ति निर्भर करती है। दिए गए ऑप्शन में क्या क्या कह रहा है, credit deposits, cash deposits, overdraft facility, all of the above. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उपरोक्त सभी, ऑल द अबव। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NABARD was established for the development of which sector. NABARD की स्थापना किस क्षेत्र के विकास के लिए की गई थी? तो यह मुख्य रूप से एग्रीकल्चर, कृषि क्षेत्र के लिए की गई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one was established first for providing industrial finance.
औद्योगिक वित्त प्रदान करने के लिए सबसे पहले किसकी स्थापना की गई थी? जो संस्थाएं दी गई हैं इनमें सबसे पहले किसकी संस्था की गई थी? आईएफसीआई की सन 1948 में की गई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग मीन्स क्या है? प्राथमिकता क्षेत्र ऋण का अर्थ है, क्या अर्थ है इसका? ऑप्शन दिए गए हैं lending to agriculture sector, lending for education, lending to medium and small enterprise, all of the above. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी, कृषि क्षेत्र को ऋण देना, शिक्षा के लिए ऋण देना, मध्य और छोटे उद्यमों को ऋण देना, इसका सही आंसर है। सभी के लिए ऋण प्रदान करना है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Reserve Bank of India Act was passed in, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम पारित किया गया था, तो ये पारित किया गया था 1934 में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which among the following institution financially helps the micro small and medium enterprise. निम्नलिखित में से कौन सी संस्था सूक्ष्म लघु तथा मध्यम उद्यमों को आर्थिक रूप से मदद करती है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सिडबी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बेटा अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, question number 60, which among the following development banks is the regulatory authority for cooperative banks and regional rural bank. निम्नलिखित में से कौन सा विकास बैंक सहकारी बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के लिए नियामक प्राधिकरण है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा नाबार्ड। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है full form of CRR. CRR का पूर्ण रूप क्या है? तो बेटा ध्यान रखेंगे सीआरआर का फुल फॉर्म है cash reserve ratio. Option number B इसका करेक्ट आंसर है, नकद आरक्षित अनुपात। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, by decreasing cash reserve ratio bank can create credit and it will. नकद आरक्षित अनुपात को कम करके बैंक साख सृजन करता है और करेगा, क्या करेगा? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है इसको इंक्रीज, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। साख सृजन क्या होगा? इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, the UTI was set up on. UTI unit trust of India की स्थापना की गई थी या कब की गई थी? 1963 में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ में की गई थी। अब आपको इसकी फुल फॉर्म भी मालूम होनी चाहिए, कई बार आपसे एग्जामिनेशन में फुल फॉर्म भी पूछ लेता है संस्था की। तो क्या है? Unit trust of India. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following statement is false. निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? नंबर वन, आरबीआई एक लाभ कमाने वाली संस्था है। दूसरा, आरबीआई एक बैंकर्स बैंक के रूप में कार्य करता है। तीसरा, आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों के साथ प्रतिस्पर्धी संस्था नहीं है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो ध्यान रखेंगे बेटा, आरबीआई लाभ कमाने वाली संस्था नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पे हमारे से गलत कथन पूछा था, तो यह गलत कथन ही है, लाभ कमाने वाली संस्था नहीं है, ये रेगुलेटरी बॉडी है। अर्थात बाकी जो दो पॉइंट हैं यह बिल्कुल सही है। क्या आरबीआई बैंकर्स बैंक के रूप में कार्य करता है और यह वाणिज्यिक बैंकों के साथ प्रतिस्पर्धा संस्था नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rate of interest at which RBI lends to banks for short period. ब्याज दर जिस पर आरबीआई बैंकों को अल्प अवधि के लिए ऋण देता है वह क्या कहलाती है? तो वो रेपो दर कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रेपो रेट कहलाता है बेटा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, RBI issue all currency notes except. RBI निम्नलिखित को छोड़कर सभी करेंसी नोट जारी करता है। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है वन रुपीज़ नोट, एक रुपये का नोट। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, if the central bank wishes to boost the production and investment in the country it will be. क्या कह रहा है कि यदि केंद्रीय बैंक देश में उत्पादन और निवेश को बढ़ावा देना चाहता है तो वह ऐसा करेगा। तो वह क्या करेगा? तो वह बैंक रेट को, को कम करेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, डिक्रीज द बैंक रेट. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is entitled to change cash reserve ratio of the banks in India. Bharat में बैंकों के नकद आरक्षित अनुपात को बदलने का हकदार कौन है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आरबीआई। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has modified the validity period of issued cheques and bank draft on first April 2012। The revised validity period is.
आरबीआई ने 1 अप्रैल 2012 को जारी किए गए चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता अवधि को संशोधित किया है। संशोधित वैधता अवधि कितनी है? पहले ये छः महीने हुआ करती थी, अब यह तीन महीने है, यानी कि तीन महीने तक आपका चेक या ड्राफ्ट जो है, जो उसकी तारीख है जारी किए जाने की, तब से अगले तीन महीने तक वो वैध है, उसके बाद उसका भुगतान नहीं होगा। इस क्वेश्चन को आपसे दूसरे तरीके से भी पूछ सकता है कि जो चेक और ड्राफ्ट की वैधता अवधि छः महीने से तीन महीने आरबीआई ने कब परिवर्तित की थी, तो ध्यान रखेंगे एक अप्रैल 2012 से की थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the present CRR in India, Bharat में वर्तमान में सीआरआर दर क्या है? तो बेटा जब भी आप एग्जाम देने जाएं तो एक बार इसको जरूर चेक कर लेंगे। क्वेश्चन लिखने की तारीख तक, यानी कि आज की तारीख में जो प्रेजेंट सीआरआर दर है वो साढ़े चार परसेंट है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, one of the important function of Reserve Bank of India is, क्या कह रहे हैं कि बाहर आरबीआई का एक महत्वपूर्ण कार्य है, क्या है? ऑप्शन दिए गए नियंत्रण, आयात निर्यात नीति नियंत्रण। नेक्स्ट है सार्वजनिक क्षेत्र को विनियमित करने के लिए, मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए या सार्वजनिक क्षेत्र को ऋण देना। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है टू कंट्रोल मनी सप्लाई, मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who acts as financial adviser to the government of India, Bharat सरकार के वित्तीय सलाहकार के रूप में कौन कार्य करता है? तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आरबीआई, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the system of issue of paper currency in RBI is, RBI में कागजी मुद्रा जारी करने की प्रणाली कैसी है? तो यह मिनिमम रिजर्व सिस्टम है, न्यूनतम आरक्षित प्रणाली है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following rate is not decided by RBI, निम्नलिखित में से कौन सी दर आरबीआई द्वारा तय नहीं की जाती है? तो यह प्राइम लेंडिंग रेट्स है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the highest denomination currency note issued by the RBI is, RBI द्वारा जारी किया गया उच्चतम मूल्य का मुद्रा नोट कौन सा है? दिए गए ऑप्शन में जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, दस हज़ार रुपये का मैक्सिमम साइज है, जो कि अब वर्तमान में तो यह चलन में नहीं है, लेकिन आरबीआई ने जो मैक्सिमम मूल्य का जो नोट छापा था वो दस हज़ार रुपये का था। तो ये थे बेटा आगे के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye students and best of luck for your examination.